नमस्कार, आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई एक कहानी, दीक्षा। जब मैं स्कूल में पढ़ता था, गेंद खेलता था और अध्यापक महोदयों की घुड़कियां खाता था। अर्थात मेरी किशोरावस्था थी। न ज्ञान का उदय हुआ था, न बुद्धि का विकास। उस समय मैं टेम्परेंस एसोसिएशन यानी नशा निवारिणी सभा का उत्साही सदस्य था। नित्य उसके जलसों में शरीक होता, उसके लिए चंदा वसूल करता। इतना ही नहीं, व्रतधारी भी था और इस व्रत के पालन का अटल संकल्प कर चुका था। प्रधान महोदय ने मेरी दीक्षा लेते समय जब पूछा था, तुम्हें विश्वास है कि जीवन पर्यंत इस व्रत पर अटल रहोगे? तो मैंने निशंक भाव से उत्तर दिया, हाँ, मुझे पूर्ण विश्वास है। प्रधान ने मुस्कुराकर प्रतिज्ञा पत्र मेरे सामने रख दिया। उस दिन मुझे कितना आनंद हुआ था, गौरव से सिर उठाए घूमता फिरता था। कई बार पिताजी से भी बेअदबी कर बैठा, क्योंकि वह संध्या के समय थकान मिटाने के लिए एक गिलास पी लिया करते थे। मुझे यह असहाय था। कहूँगा ईमान की, पिताजी ऐब करते थे, पर हुनर के साथ। ज्यों ही जरा सा सुरूर आ जाता, आंखों में सुर्खी की आभा झलकने लगती कि ब्यालू करने बैठ जाते। बहुत ही सूक्ष्माहारी थे और फिर रात भर के लिए माया मोह के बंधनों से मुक्त हो जाते। मैं उन्हें उपदेश देता था, उनसे वाद विवाद करने पर उतारू हो जाता था। एक बार तो मैंने गजब कर डाला। उनकी बोतल और ग्लास को पत्थर पर इतनी जोर से पटका कि भगवान कृष्ण ने कंस को भी इतनी जोर से न पटका होगा। घर में कांच के टुकड़े फैल गए और कई दिनों तक नग्न चरणों से फिरने वाली स्त्रियों के पैरों से खून बहा। पर मेरा उत्साह तो देखिए, पिता की तीव्र दृष्टि की परवाह न की। पिताजी ने आकर अपनी संजीवनी प्रदायिनी बोतल का यह शोक समाचार सुना तो सीधे बाजार गए और एक क्षण में ताक के शून्य स्थान की फिर से पूर्ति हो गई। मैं देवासुर संग्राम के लिए कमर कस के बैठा था, मगर पिताजी के मुख पर लेश मात्र भी मैल न आया। उन्होंने मेरी ओर उत्साहपूर्ण दृष्टि से देखा। अब मुझे मालूम होता है कि वह आत्मोल्लास, विशुद्ध सत्कामना और अलौकिक स्नेह से परिपूर्ण थी और वह मुस्कुरा दिए। उसी तरह मुस्कुराए जैसे कई मास पहले प्रधान महोदय मुस्कुराए थे। अब उनके मुस्कुराने का आशय समझ रहा हूँ, उस समय नहीं समझ सका था। बस इतनी ही ज्ञान की वृद्धि हुई है। उस मुस्कान में कितना व्यंग था, मेरे बाल व्रत का कितना उपहास और मेरी सरलता पर कितनी दया थी, अब उसका मर्म समझा हूँ। मैं अपने कॉलेज में अपने व्रत पर दृढ़ रहा। मेरे कितने ही मित्र संयमशील न थे, मैं आदर्श चरित्र समझा जाता था।
कॉलेज में उस संकीर्णता का निर्वाह कहाँ? बुद्धू बना दिया जाता, कोई मुल्ला की पदवी देता, कोई नासेह कहकर मजाक उड़ाता। मित्रगण व्यंग भाव से कहते, हाय अफसोस, तूने पी नहीं। सारांश यह कि यहाँ मुझे उदार बनना पड़ा। मित्रों को कमरे में चुस्कियां लगाते देखता और बैठा रहता। भंग घुटती और मैं देखता रहता। लोग आग्रहपूर्वक कहते, अजी जरा ले भी लो। तो विनीत भाव से कहता, क्षमा कीजिए, यह मेरे सिस्टम को सूट नहीं करती। सिद्धांत के बदले अब मुझे शारीरिक असमर्थता का बहाना करना पड़ा। वह सत्याग्रह का जोश जिसने पिता की बोतल पर हाथ साफ कर दिया था, गायब हो गया। यहाँ तक कि एक बार जब कॉलेज के चौथे वर्ष में मेरे लड़का पैदा होने की खबर मिली तो मेरी उदारता की हद हो गई। मैंने मित्रों के आग्रह से मजबूर होकर उनकी दावत की और अपने हाथों से ढाल ढाल कर उन्हें पिलाई। उस दिन साकी बनने में हार्दिक आनंद मिल रहा था। उदारता वास्तव में सिद्धांत से गिर जाने, आदर्श से च्युत हो जाने का ही दूसरा नाम है। अपने मन को समझाने के लिए युक्तियों का अभाव कभी नहीं होता। संसार में सबसे आसान काम अपने आप को धोखा देना है। मैंने खुद तो नहीं पी, पिला दी, इसमें मेरा क्या नुकसान? दोस्तों के साथ शरीक तो नहीं हुआ। मजा तो जब ही है कि दूसरों को पिलाए और खुद न पिए। खैर, कॉलेज से मैं बेदाग निकल आया। अपने शहर में वकालत शुरू की। सुबह से आधी रात तक चक्की में जुटना पड़ा। वे कॉलेज के सैर सपाटे, आमोद विनोद सब स्वप्न हो गए। मित्रों की आमद रफ्त बंद हुई। यहाँ तक कि छुट्टियों में भी दम मारने की फुर्सत न मिलती। जीवन संग्राम कितना विकट है, इसका अनुभव हुआ। इसे संग्राम कहना ही भ्रम है। संग्राम की उमंग, उत्तेजना, वीरता और जयध्वनि यहाँ कहाँ? यह संग्राम नहीं, ठेलम ठेल है। यहाँ चाहे धक्का खाएं, मगर तमाशा घुस कर देखें कि दशा है। माशूक का वसल कहाँ? उसकी चौखट को चूमना, दरबान की गालियां खाना और अपना सा मुंह लेकर चले आना। दिन भर बैठे बैठे अरुचि हो जाती है। मुश्किल से दो चपातियां खाता और मन में कहता, क्या इन्हीं दो चपातियों के लिए सिर मगंजन और दीदा रेजी है? मरो और खपो व्यर्थ के लिए। इसके साथ यह भी अरमान कि अपनी मोटर हो, विशाल भवन हो, थोड़ी सी जमींदारी हो, कुछ रुपए बैंक में हो। पर यह सब हुआ भी तो क्या? संतान उसका सुख भोगेगी। मैं तो व्यर्थ ही मरा, मैं तो खजाने का सांप ही रहा। नहीं, यह नहीं हो सकता। मैं दूसरों के लिए ही प्राण न दूंगा, अपनी मेहनत का मजा खुद भी चखूंगा। क्या करूं? कहीं सैर करने निकल जाऊं?
मुवक्किल सब तितर बितर हो जाएंगे। पर ऐसा नामी वकील भी तो नहीं हूं कि मेरे बगैर काम ही न चले। और कतिपय नेताओं की भांति असहयोग व्रत धारण करने पर भी कोई बड़ा शिकार देखूं तो झपट पड़ूं। यहाँ तो पिद्दी, बटेर, हरील इन्हीं सब पर निशाना मारना है। फिर क्या रोज थिएटर जाया करूं? फिजूल है, कहीं दो बजे रात को सोना नसीब होगा, बिना मौत मर जाऊंगा। आखिर मेरे हमपेशा और भी तो हैं, वे क्या करते हैं जो उन्हें बराबर खुश और मस्त देखता हूं? मालूम होता है उन्हें कोई चिंता ही नहीं। स्वार्थ सेवा अंग्रेजी शिक्षा का प्राण है। पूर्व संतान के लिए, यश के लिए, धर्म के लिए मरता है, पश्चिम अपने लिए। पूर्व में घर का स्वामी सबका सेवक होता है। वह सबसे ज्यादा काम करता है, दूसरों को खिलाकर खाता है, दूसरों को पहनकर पहनता है। किंतु पश्चिम में वह सबसे अच्छा खाना, सबसे अच्छा पहनना अपना अधिकार समझता है। यहाँ परिवार सर्वोपरि है, वहाँ व्यक्ति सर्वोपरि है। हम बाहर से पूर्व और भीतर से पश्चिम हैं। हमारे सत आदर्श दिन दिन लुप्त होते जा रहे हैं। मैंने सोचना शुरू किया, इतने दिनों की तपस्या से मुझे क्या मिल गया? दिन भर छाती फाड़कर काम करूं, आधी रात को मुंह ढांप कर सो रहता हूं। यह भी कोई जिंदगी है? कोई सुख नहीं, मनोरंजन का कोई सामान नहीं। दिन भर काम करने के बाद टेनिस क्या खाक खेलूंगा? हवाखोरी के लिए भी पैरों में जूता चाहिए। ऐसे जीवन को रसमय बनाने के लिए केवल एक ही उपाय है, आत्मविस्मृति, जो एक क्षण के लिए मुझे संसार की चिंताओं से मुक्त कर दे। मैं अपनी परिस्थिति को भूल जाऊं, अपने को भूल जाऊं, जरा हंसूं, जरा कहकहा मारूं, जरा मन में स्फूर्ति आए। केवल एक ही बूटी है जिसमें ये सारे गुण हैं और वह मैं जानता हूं। कहाँ की प्रतिज्ञा, कहाँ का व्रत, वे तो बचपन की बातें थीं। उस समय क्या जानता था कि मेरी यह हालत होगी। न स्फूर्ति का बाहुल्य था, पैरों में शक्ति थी, घोड़े पर सवार होने की क्या जरूरत थी। तब जवानी का नशा था, अब वह कहाँ? यह भावना मेरे पूर्व संचित समय की जड़ों को हिलाने लगी। यह नित्य नई नई युक्तियों से सशक्त होकर आती थी। क्यों, क्या तुम ही सबसे अधिक बुद्धिमान हो? सब तो पीते हैं। जजों को देखो, इजलास छोड़कर जाते और पी आते हैं। प्राचीन काल में ऐसे व्रत निभ जाते थे, जब जीविका इतनी प्राणघातक न थी। लोग हंसेंगे ही ना कि बड़े व्रतधारी की दुम बने थे, आखिर आ गए ना चक्कर में। हंसने दो। मैंने नाहक व्रत लिया। उसी व्रत के कारण इतने दिनों तक तपस्या करनी पड़ी। नहीं पी तो कौन सा बड़ा आदमी हो गया, कौन सा सम्मान पा लिया।
पहले किताबों में पढ़ा करता था, यह हानि होती है, वह हानि होती है, मगर कहीं तो नुकसान होते नहीं देखता। हाँ, पियक्कड़ मदमस्त हो जाने की बात और है। उस तरह से तो अच्छी से अच्छी वस्तु का दुरुपयोग भी हानिप्रद होता है। ज्ञान भी जब सीमा के बाहर हो जाता है तो नास्तिकता के क्षेत्र में पहुंचता है। पीना चाहिए एकांत में, चेतना को जागृत करने के लिए, सुलाने के लिए नहीं। बस पहले दिन जरा जरा झिझक होगी, फिर किसका डर। ऐसी आयोजना करनी चाहिए कि लोग मुझे जबरदस्ती पिला दें, जिसमें अपनी शान बनी रहे। जब एक दिन प्रतिज्ञा टूट जाएगी तो फिर मुझे अपनी सफाई पेश करने की जरूरत न रहेगी। घर वालों के सामने भी आंखें नीची न करनी पड़ेंगी। मैंने निश्चय किया कि यह अभिनय होली के दिन हो। इस दीक्षा के लिए इससे उत्तम मुहूर्त और कौन सा होगा। होली पीने पिलाने का दिन है, उस दिन मस्त हो जाना क्षम्य है। पवित्र होली अगर हो सकती है तो पवित्र चोरी, पवित्र रिश्वत भी हो सकती है। होली आई, अब की बहुत इंतजार के बाद आई। मैंने दीक्षा लेने की तैयारी शुरू की। कई पीने वालों को निमंत्रित किया। केलनर की दुकान से विस्की और शैंपेन मंगवाई। लेमोनेड, सोडा, बर्फ, गजक, खमीरा, तंबाकू वगैरह सब सामान मंगवा कर लैस कर दिया। कमरा बहुत बड़ा न था। कानूनी किताबों की अलमारियां हटवा दी, फर्श बिछवा दिया और शाम को मित्रों का इंतजार करने लगा, जैसे चिड़िया पंख फैलाए बहेलियों को बुला रही हो। मित्रगण एक एक करके आने लगे। नौ बजते बजते सब के सब आ बिराजे। उनमें तो कई ऐसे थे जो चुल्लू में उल्लू हो जाते थे, पर कितने ही कुंभज ऋषि के अनुयायी थे। पूरे समुद्र सोख बोतल की बोतल गटगटा जाएं और आंखों में सुर्खी भी ना आए। मैंने बोतल, ग्लास, गजक की तस्तरियां सामने लाकर रख दी। एक महाशय बोले, यार बर्फ और सोडे के बगैर लुत्फ ना आएगा। मैंने उत्तर दिया, मंगवा रखा है, भूल गया था। एक, तो फिर बिस्मिल्लाह हो। दूसरा, साकी कौन होगा? मैं। यह खिदमत मेरे सुपुर्द कीजिए। मैंने प्यालियां भर भर कर देनी शुरू की और यार लोग पीने लगे। हु हक का बाजार गर्म हुआ, अश्लील हास परिहास की आंधियां से चलने लगी। पर मुझे कोई न पूछता था। खूब अच्छा उल्लू बना, शायद मुझसे कहते सकुचाते हैं। कोई मजाक से भी नहीं कहता, मानो मैं वैष्णव हूं। इन्हें कैसे इशारा करूं? आखिर कुछ सोच कर बोला, मैंने तो कभी पी ही नहीं। एक मित्र, क्यों नहीं पी? ईश्वर के यहां आपको इसका जवाब देना पड़ेगा। दूसरा, फरमाइए जनाब, फरमाइए, क्या जवाब दीजिएगा? अच्छा, मैं ही उसकी तरफ से पूछता हूं, क्यों नहीं पीते? मैं, अपनी तबीयत जी नहीं चाहता। दूसरा, यह तो कोई जवाब नहीं। कोदो देकर वकालत पास की थी क्या? तीसरा, जवाब दीजिए जवाब। आपने क्या समझा है? ईश्वर को आपने ऐसा वैसा समझ लिया है क्या? दूसरा, क्या आपको कोई धार्मिक आपत्ति है? मैंने कहा, हो सकता है। तीसरा, वाह रे धर्मात्मा, क्यों ना हो, आप तो बड़े धर्मात्मा हैं, जरा आपकी दुम देखूं। मैं, क्या धर्मात्मा आदमियों की दुम होती है? चौथा, और क्या, किसी के हाथ की, किसी के दो हाथ की, आप हैं किस फेर में? दुमदारों के सिवाय आज परमात्मा है ही कौन? हम सब तो पापात्मा हैं। तीसरा, धर्मात्मा वकील, ओहो, धर्मात्मा वैश्या, ओहो। दूसरा, धार्मिक आपत्ति तो आपको हो नहीं सकती, वकील होना तो धार्मिक विचारों से शून्य होने का चिन्ह है। मैं, भाई मुझे सूट नहीं करती। तीसरा, अब मार लिया, मुझे को मार लिया, आपको सूट नहीं करती, मैं सूट करा दूं? दूसरा, क्या किसी डॉक्टर ने मना किया है? मैं, नहीं नहीं। तीसरा, वाह वाह, आप तो खुद ही डॉक्टर बन गए, अमृत आपको सूट नहीं करता। अरे धर्मात्मा जी, एक बार पी करके तो देखिए। दूसरा, मुझे आपके मुंह से यह सुनकर आश्चर्य हुआ। भाई जी, यह दवा है, महाऔषधि, यही सोमरस है। कहीं आपने टेम्परेंस की प्रतिज्ञा तो नहीं ले ली है? मैं, मान लीजिए ली ही हो तो? तीसरा, तो आप बुद्धू हैं, सीधे सीधे कोरे बुद्धू। चौथा, जाम चलने को सब अहले नजर बैठे हैं, आंख साकी न चुराना, हम इधर बैठे हैं। दूसरा, अजी हम सभी टेम्परेंस के प्रतिज्ञाधारी हैं, जब हम वही नहीं रहे तो वह प्रतिज्ञा कहाँ रही? हमारे नाम वही हैं, पर हम तो वही नहीं हैं। जहाँ लड़कपन की बातें गईं वहीं प्रतिज्ञा भी गई। मैं, आखिर इससे फायदा क्या है? दूसरा, यह तो पीने से ही मालूम हो सकता है। एक प्याली पीजिए, फायदा न मालूम हो तो न पीजिएगा। तीसरा, मारा मारा अब मुझी को पिलाकर छोड़ेंगे। चौथा, ऐसे में ख्वाब हैं दिन रात पिया करते हैं, हम तो सोते में तेरा नाम लिया करते हैं। पहला, तुम लोगों से न बनेगा, मैं पिलाना जानता हूँ।
यह महाशय मोटे ताजे आदमी थे। मेरा टेटुआ दबाया और प्याली मुंह से लगा दी। मेरी प्रतिज्ञा टूट गई, दीक्षा मिल गई, मुराद पूरी हुई, किंतु बनावटी क्रोध से बोला, आप लोग अपने साथ मुझे भी ले डूबे। दूसरा, मुबारक मुबारक। तीसरा, मुबारक मुबारक, सौ बार मुबारक। नवदीक्षित मनुष्य बड़ा धर्मपरायण होता है। मैं संध्या समय दिन भर की वागदंडिता से छुटकारा पाकर जब एकांत में अथवा दो चार मित्रों के साथ बैठकर प्याले पर प्याले चढ़ाता तो चित्त उल्लासित हो जाता था। रात को निद्रा खूब आती थी, पर प्रातःकाल अंग अंग में पीड़ा होती, अंगड़ाइयाँ आती, मस्तिष्क शिथिल हो जाता। यही जी चाहता कि आराम से पलंग पर लेटा रहूं। मित्रों ने सलाह दी कि खुमारी उतारने के लिए सवेरे भी एक पैग लिया जाए तो अति उत्तम है। मेरे मन में भी यह बात बैठ गई। मुंह धोकर पहले संध्या किया करता था, अब मुंह धोकर चट अपने कमरे में एकांत में बोतल लेकर बैठ जाता। मैं इतना जानता था कि नशीली चीजों का चस्का बुरा होता है, आदमी धीरे धीरे उनका दास हो जाता है, यहाँ तक कि वह उसके बगैर कुछ काम ही नहीं कर सकता। परंतु ये बातें जानते हुए भी मैं उनके वशीभूत होता जाता था। यहाँ तक नौबत पहुंची कि नशे के बगैर मैं कुछ काम ही नहीं कर सकता। जिसे आमोद के लिए मुंह लगाया था वह साल भर में ही मेरे लिए जल और वायु की भांति अत्यंत आवश्यक हो गई। अगर कभी किसी मुद्दे में बहस करते करते देर हो जाती तो ऐसी थकावट चढ़ती कि मानो मंजिलों चढ़कर आया हूँ। उस दशा में घर आता तो अनायास ही बात बात पर झुंझलाता, कभी नौकरों को डांटता, कभी बच्चों को पीटता, कभी स्त्री पर गर्म होता। यह सब कुछ था, पर मैं कतिपय अन्य शराबियों की भांति नशा आते ही दून की न लेता, अनर्गल बातें न करता, हल्ला न मचाता, न ही मेरे स्वास्थ्य पर मदिरा सेवन का कुछ बुरा असर नजर आता था। बरसात के दिन थे, नदी नाले बढ़े हुए थे। हुक्काम बरसात में दौरे करते हैं, उन्हें अपने भत्ते से मतलब, प्रजा को कितना कष्ट होता है इससे उन्हें कुछ सरोकार नहीं। मैं एक मुकदमे के दौरे पर गया, अनुमान किया कि संध्या तक लौट आऊंगा, मगर नदियों का चढ़ाव उतार पड़ा। दस बजे पहुंचने के बदले शाम को पहुंचा। जज साहब मेरी प्रतीक्षा कर रहे थे। मुकदमा पेश हुआ, लेकिन बहस खत्म होते होते रात नौ बज गए। मैं अपनी हालत क्या कहूँ, जी चाहता था जज साहब को नोच खाऊं। कभी अपने प्रतिपक्षी वकील की दाढ़ी नोचने को जी चाहता था जिसने बरबस बहस को इतना बढ़ाया। कभी जी चाहता अपना सिर पीट लूं। मुझे सोच लेना चाहिए था कि आज रात को देर हो गई तो जज मेरा गुलाम तो नहीं है कि मेरी जो इच्छा होगी वह वही करे। न खड़े रहा जाता न बैठे। छोटे मोटे पियक्कड़ मेरी दुर्दशा की कल्पना नहीं कर सकते।
खैर, नौ बजते बजते मुकदमा समाप्त हुआ। पर अब जाऊं कहाँ? बरसात की रात, कोसों तक आबादी का पता नहीं। घर लौटना कठिन ही नहीं, असंभव। आसपास भी कोई ऐसा गांव नहीं जहां संजीवनी मिल सके। गांव हो भी तो वहां जाए कौन? वकील कोई थानेदार तो नहीं। बड़े संकट में पड़ा हुआ था। मुवक्किल चले गए, दर्शक चले गए, बेगार चले गए। मेरा प्रतिद्वंदी मुसलमान चपरासी के दस्तरखान में शरीक होकर डाक बंगले के बरामदे में पड़ा रहा। पर मैं क्या करूं? यहाँ तो प्राणांत सा हो रहा था। वहीं बारामदे में टाट पर बैठा हुआ अपनी किस्मत को रो रहा था। न नींद ही आती थी कि इस कष्ट को भूल जाऊं, अपने को उसी की गोद में सौंप दूं। गुस्सा अलबत्ते यह था कि वह दूसरा वकील कितनी मीठी नींद सो रहा है, मानो ससुराल में सुख सेज पर सोया हुआ है। इधर तो मेरा यह बुरा हाल था, उधर डाक बंगले में साहब बहादुर ग्लास पर ग्लास चढ़ा रहे थे। शराब के ढालने की मधुर ध्वनि मेरे कानों में आकर चित्त को और भी व्याकुल कर देती। मुझसे बैठे न रहा गया। धीरे धीरे चिक के पास गया और अंदर झांकने लगा। आह, कैसा जीवनप्रद दृश्य था। सफेद बिल्लौर के ग्लास में बर्फ और सोडा वाटर से अलंकृत अरुण मुख कामिनी शोभायमान थी। मुंह में पानी भराया। उस समय मेरा कोई चित्र उतारता तो लोलुपता के चित्र में बाजी मार ले जाता। साहब की आंखों में सुर्खी थी, मुख पर सुर्खी थी। एकांत में बैठा पीता और मानसिक उल्लास की लहर में एक अंग्रेजी गीत गाता था। कहाँ वह स्वर्ग का सुख, कहाँ मेरा यह नरक भोग। कई बार प्रबल इच्छा हुई कि साहब के पास चलकर एक गिलास मांगूं, पर डर लगता था कि कहीं शराब के बदले ठोकर मिले तो तो यहाँ कोई फरियाद सुनने वाला भी नहीं। मैं वहां तब तक खड़ा रहा जब तक साहब का भोजन समाप्त न हो गया। मनचाहे भोजन और सूरा सेवन के उपरांत उसने खानसामा को मेज साफ करने के लिए बुलाया। खानसामा वहीं मेज के नीचे बैठा ऊँघ रहा था। उठा और प्लेट लेकर बाहर निकला तो मुझे देखकर चौंक पड़ा। मैंने शीघ्र ही उसको आश्वासन दिया, डरो मत, डरो मत, मैं हूं। खानसामा ने चकित होकर कहा, आप वकील साहब, क्या हुजूर ही यहां खड़े थे? मैं, हाँ, जरा देखता था कि ये सब कैसे खाते पीते हैं। बहुत शराब पीता है। खानसामा, अजी कुछ न पूछिए, दो बोतल दिन रात में साफ कर डालता है। बीस रुपए रोज की शराब ही पी जाता है। दौरे पर चलता है तो चार दर्जन बोतलों से कम साथ नहीं रखता। मैं, मुझे भी कुछ आदत है, पर आज न मिली। खानसामा, तब तो आपको बड़ी तकलीफ हो रही होगी। मैं, क्या करूं, यहाँ तो कोई दुकान भी नहीं। समझता था जल्दी से मुकदमा हो जाएगा तो घर लौट जाऊंगा, इसलिए कोई सामान ही साथ न लाया। खानसामा, मुझे तो अफीम की आदत है, एक दिन न मिले तो बावला हो जाता हूँ। अमल वाले को चाहे कुछ न मिले, अमल मिल जाए तो उसे कोई फिक्र नहीं होती, खाना चाहे तीन दिन भी न मिले। मैं, वही हाल है भाई, भुगत रहा हूँ, ऐसा मालूम होता है बदन में जान ही नहीं। खानसामा, हुजूर को कम से कम एक बोतल तो साथ रखनी चाहिए थी, जेब में ही डाल लेते। मैं, इतनी ही तो भूल हो गई, नहीं तो रोना काहे का था। खानसामा, नींद भी तो ना आती होगी। मैं, कैसी नींद, दम लबों पर है, न जाने रात कैसे गुजरेगी। मैं चाहता था खानसामा अपनी तरफ से मेरी अग्नि शांत करने का प्रस्ताव करे, जिससे मुझे लज्जित न होना पड़े, पर खानसामा भी चंट था। बोला, अल्लाह का नाम लेकर सो जाइए, नींद कब तक ना आएगी? मैं, नींद तो ना आएगी, हाँ मर भले ही जाऊंगा। क्या साहब बोतलें गिन कर रखते हैं? गिनते तो क्या ही होंगे। खानसामा, अरे हुजूर एक ही मुजी है, बोतल पूरी होती नहीं तो उस पर निशान बना देता है, मजाल है कि एक बूंद भी कम हो जाए। मैं, बड़ी मुसीबत है, मुझे तो एक गिलास चाहिए, बस इतना ही चाहता हूं कि नींद आ जाए, जो इनाम हो कहो वह दे दूंगा। खानसामा, इनाम तो हुजूर देंगे ही, लेकिन खौफ यही है कि कहीं भाप गया तो तो मुझे जिंदा न छोड़ेगा। मैं, यार ले भी आओ, अब ज्यादा सब्र नहीं होता। खानसामा, आपके लिए जान भी हाजिर है, पर एक बोतल दस रुपए में आती है, मैं कल किसी बेगार से मांगकर तादाद पूरी कर दूंगा। मैं, एक बोतल थोड़े ही ना पी जाऊंगा। खान, साथ लेते जाइएगा हुजूर, आधी बोतल खाली मेरे पास रहेगी तो उसे फौरन शुबा हो जाएगा। बड़ा शक्की है, मेरा मुंह सूंघा करता है कि इसने पी तो नहीं ली। मुझे बीस रुपए मेहनताने के मिले थे। दिन भर की कमाई का आधा देते हुए कलक तो हुआ, पर दूसरा उपाय ही क्या था। चुपके से दस निकालकर खानसामा के हवाले किए। उसने एक बोतल अंग्रेजी शराब मुझे ला दी, बर्फ और सोडा भी लेता आया। मैं वही अंधेरे में बोतल खोलकर अपनी परितृप्त आत्मा को सुधा जल से सिंचित करने लगा। क्या जानता था कि विधना मेरे लिए कोई दूसरा ही षड्यंत्र रच रहा है, विष पिलाने की तैयारियां कर रहा है।
नशे की नींद का पूछना ही क्या, उस पर विस्की की आधी बोतल चढ़ा गया। दिन चढ़े तक सोता रहा। कोई आठ बजे झाड़ू लगाने वाले मेहतर ने जगाया तो नींद खुली। शराब की बोतल और ग्लास सिराने रखकर छतरी से छिपा दिया था। ऊपर से अपना गाउन डाल दिया था। उठते ही उठते सिरहाने निगाह गई। बोतल और ग्लास का पता न था। कलेजा धक से हो गया। खानसामा को खोजने लगा कि पूछूं, उसने तो नहीं उठाकर रख दिया। इस विचार से उठा और टहलता हुआ डाक बंगले के पिछवाड़े गया, जहां नौकरों के लिए अलग कमरे बने हुए थे। पर वहां का भयंकर दृश्य देखकर आगे कदम बढ़ाने का साहस नहीं हुआ। साहब खानसामा का कान पकड़े हुए थे। शराब की बोतलें अलग अलग रखी हुई थीं। साहब एक, दो, तीन करके गिनते और खानसामा से पूछते थे कि एक बोतल और कहाँ गया। खानसामा कहता था, हुजूर खुदा मेरा मुंह काला करे जो मैंने कुछ भी दगल फसल की हो। साहब, तो हम क्या झूठ बोलता है? उनतीस बोतल नहीं था? खानसामा, हुजूर खुदा की कसम मुझे नहीं मालूम कितनी बोतलें थीं। इस पर साहब ने खानसामा को कई तमाचे लगाए, फिर कहा, तुम्हें नहीं पता? तुम न बताएगा तो हम तुमको जान से मार डालेगा और हमारा कुछ नहीं हो सकता। हम हाकिम हैं और सभी हाकिम लोग हमारा दोस्त है। हम तुमको अभी अभी मार डालेगा, नहीं तो बता दे एक बोतल कहाँ गया। मेरे प्राण सूख गए। बहुत दिनों के बाद ईश्वर की याद आई। मन ही मन गोवर्धन धारी का स्मरण करने लगा। अब लाज तुम्हारे हाथ में है भगवान, तुम ही बचाओ तो नैया पार हो सकती है, नहीं तो मझधार में डूब जाती है। अंग्रेज है, न जाने क्या मुसीबत ढा दे। भगवान, खानसामा का मुंह बंद कर दो, उसकी वाणी हर लो। तुमने बड़े बड़े द्रोहियों और दुष्टों की रक्षा की है। अजामिल को तुम्ही ने तारा था। मैं भी द्रोही हूँ, द्रोहियों का द्रोही हूँ। मेरा संकट हरो, अब की जान बची तो शराब की ओर आंख भी न उठाऊंगा। मार के आगे भूत भागता है। मुझे प्रति क्षण यह शंका होती थी कि कहीं यह लोकोक्ति चरितार्थ न हो जाए, कहीं खानसामा खुल न पड़े, नहीं तो फिर मेरी खैर नहीं। सनद छीने जाने का, चोरी का मुकदमा चल जाने का अथवा जज साहब से तिरस्कृत किए जाने का इतना भय न था जितना साहब के पदाघात के लक्ष्य बनने का था। जालिम हंटर लेकर न दौड़ पड़े। यूं मैं इतना दुर्बल नहीं हूँ, हृष्ट पुष्ट और साहसी मनुष्य हूँ। कॉलेज में खेलकूद के लिए पारितोषिक भी पा चुका हूँ। अब भी बरसात में दो महीने मुगदर फेर लेता हूँ, लेकिन उस समय भय के मारे बुरा हाल था। मेरे नैतिक बल का आधार पहले ही नष्ट हो चुका था। चोर में बल कहाँ? मेरा मान, मेरा भविष्य, मेरा जीवन खानसामा के केवल एक शब्द पर निर्भर था, केवल एक शब्द पर। किसका जीवन सूत्र इतना क्षीण, इतना जीर्ण, इतना जर्जर होगा?
मैं मन ही मन प्रतिज्ञा कर रहा था, शराबियों की तौबा नहीं, सच्ची दृढ़ प्रतिज्ञा कि इस संकट से बचा तो फिर कभी शराब न पीऊंगा। मैंने अपने मन को चारों ओर से बांध रखने के लिए, उसके कुकृत्यों का द्वार बंद करने के लिए भीषण शपथ खाई। मगर हाय रे दुर्देव, कोई सहायक न हुआ। न गोवर्धनधारी ने सुध ली, न नृसिंह भगवान ने। वे सब सतयुग में आया करते थे। न प्रतिज्ञा कुछ काम आई, न शपथ का कुछ असर हुआ। मेरे भाग्य या दुर्भाग्य में जो कुछ बदा था वह होकर रहा। विधना ने मेरी प्रतिज्ञा सुदृढ़ करने के लिए शपथ को यथेष्ट न माना। खानसामा बेचारा अपनी बात का धनी था। थप्पड़ खाए, ठोकर खाई, दाढ़ी नोचवाई, पर न खुला। बड़ा सत्यवादी वीर पुरुष था। मैं शायद ऐसी दशा में इतना अटल न रह सकता, शायद पहले ही थप्पड़ में उगल देता। उसकी ओर से जो मुझे घोर शंका हो रही थी वह निर्मूल सिद्ध हुई। जब तक जीऊंगा उस वीरात्मा का गुणानुवाद करता रहूंगा। पर मेरे ऊपर दूसरी ही ओर से वज्रपात हुआ। खानसामा पर जब मार धाड़ का कुछ असर न हुआ तो साहब उसके कान पकड़े हुए डाक बंगले की तरफ चले। मैंने उन्हें आते देखा, चटपट सामने बारामदे में जा बैठा और ऐसा मुंह बना लिया मानो कुछ जानता ही नहीं। साहब ने खानसामा को लाकर मेरे सामने खड़ा कर दिया। मैं भी उठकर खड़ा हो गया। उस समय यदि कोई मेरे हृदय को चीरता तो एक रक्त भी बूंद न निकलती। साहब ने मुझसे पूछा, वेल वकील साहब, तुम शराब पीता है? मैं इनकार न कर सका। तुमने रात शराब पी थी? मैं इनकार न कर सका। तुमने मेरे इस खानसामा से शराब ली थी? मैं फिर इनकार न कर सका। तुमने रात को शराब पीकर बोतल और ग्लास अपने सिर के नीचे छिपा कर रखा था? मैं इनकार न कर सका। मुझे भय था कि खानसामा कहीं खुल न पड़े, पर उल्टे मैं ही खुल पड़ा। तुम जानता है यह चोरी है? मैं इनकार न कर सका। हम तुमको मुअत्तल कर सकता है, तुम्हारा सनद छीन सकता है, तुमको जेल भेज सकता है। यथार्थ ही था। हम तुमको ठोकरों से मार गिरा सकता है, हमारा कुछ नहीं हो सकता, हम हाकिम हैं। यह भी यथार्थ ही था। तुम काला आदमी वकील बनता है, हमारे खानसामा से चोरी का शराब लेता है, तुम सुअर। लेकिन हम तुमको वही सजा देगा जो तुम पसंद करेगा। तुम क्या चाहता है बोलो? मैंने कांपते हुए कहा, हुजूर माफी चाहता हूं। नहीं, हम सजा पूछता है।
जो हुजूर मुनासिब समझें। अच्छा, फिर यही होगा। यह कहकर उस निर्दयी नरपिशाच ने दो सिपाहियों को बुलाया और उसने मेरे दोनों हाथ पकड़वा दिए। मैं मौन धारण किए इस तरह सिर झुकाए रहा जैसे कोई लड़का अध्यापक के सामने बेंत खाने को खड़ा होता है। इसने मुझे क्या दंड देने का विचारा है? कहीं मेरी मुश्तें तो न कसवाएगा या कान पकड़कर उठक बैठक तो न करवाएगा। देवताओं से सहायता मिलने की तो कोई आशा ही न थी, पर अदृश्य का आवाहन करने के अतिरिक्त और उपाय ही क्या था। मुझे सिपाहियों के हाथ छोड़कर साहब दफ्तर गए और वहां से मोहर छापने की स्याही और ब्रश लिए हुए निकले। अब मेरी आंखों से अश्रुपात होने लगा। यह घोर अपमान और थोड़ी सी शराब के लिए, वह भी दुगुने दाम देने पर। साहब ब्रश से मेरे मुंह में कालीमा पोत रहे थे। वह कालीमा जिसे धोने के लिए सेरों साबुन की जरूरत थी, और मैं बिल्ली की भांति खड़ा था। उन दोनों यमदूतों को भी मुझ पर दया न आती थी। दोनों हिंदुस्तानी थे, पर उन्हीं के हाथों मेरी यह दुर्दशा हो रही थी। इस देश को तो स्वराज मिल चुका। साहब कालीमा पोतते जाते और हंसते जाते थे, यहाँ तक कि आंखों के सिवाय तिल भर भी जगह न बची। थोड़ी सी शराब के लिए आदमी से वनमानुष बनाया जा रहा था। दिल में सोच रहा था, यहाँ से जाते ही जाते बच्चे पर मानहानि की नालिश कर दूंगा या किसी बदमाश से कह दूंगा कि इजलास पर ही बच्चे के जूतों से खबर ले। मुझे बनमानुस बनाकर साहब ने मेरे हाथ छुड़वा दिए और ताली बजाता हुआ मेरे पीछे दौड़ा। नौ बजे का समय था। कर्मचारी, मुवक्किल, चपरासी सभी आ गए थे। सैकड़ों आदमी जमा थे। मुझे न जाने क्या शामत सूझी, वहां से भागा। यह उस प्रहसन का सबसे करुणाजनक दृश्य था। आगे आगे मैं दौड़ता जाता था, पीछे पीछे साहब और अन्य सैकड़ों आदमियां तालियां बजाते लेना लेना जाने न पावे का गुल मचाते दौड़ते जाते, मानो किसी बंदर को भगा रहे हों। लगभग एक मील तक यह दौड़ रही। वह तो कहो मैं कसरती आदमी हूँ, बचकर निकल आया, नहीं मेरी जाने क्या दुर्गति होती। शायद मुझे गधे पर बिठाकर घुमाना चाहते थे। जब सब पीछे रह गए तो मैं एक नाले के किनारे बेदम होकर बैठ रहा। अब मुझे सूझी कि यहाँ कोई आया तो पत्थरों से मारे बिना न छोड़ूंगा, चाहे उल्टी पड़े या सीधी। किंतु मैंने नाले में मुंह धोने की चेष्टा नहीं की। जानता था पानी से यह कालीमा न छूटेगी। यही सोचता रहा कि इस अंग्रेज पर कैसे अभियोग चलाऊं। यह तो छिपाना ही पड़ेगा कि मैंने इसके खानसामे से चोरी की शराब ली। अगर यह बात साबित हो गई तो उल्टा मैं ही फंस जाऊंगा। क्या हर्ज है, इतना छिपा दूंगा। शत्रुता का कारण कुछ और ही है, यही दिखा दूंगा, पर मुकदमा चलना जरूर चाहिए।
जाऊं कहाँ, यह कालीमा मंडित मुंह किसे दिखाऊं? हाय, बदमाश को कालिख ही लगानी थी तो क्या तवे की कालिख न मिली, लैंप की कालिख न थी? कम से कम छूट तो जाती। जितना अपमान हुआ है वहीं तक रहता। अब तो मैं मानो अपने कुकृत्य का स्वयं ढिंढोरा पीट रहा हूँ। दूसरा होता तो इस दुर्गति पर डूब मरता। गनीमत यही थी कि अभी तक रास्ते में किसी से मुलाकात नहीं हुई थी, नहीं तो उसे कालीमा संबंधी प्रश्नों का क्या उत्तर देता। जब जरा थकान कम हुई तो मैंने सोचा, यहाँ कब तक बैठा रहूंगा, लाओ एक बार यत्न करके देखूं तो शायद स्याही छूट ही जाए। मैंने बालू से मुंह रगड़ना शुरू किया, देखा तो स्याही छूट रही थी। उस समय मुझे जितना आनंद हुआ उसकी कल्पना कौन कर सकता है। फिर तो मेरा हौसला बढ़ा। मैंने मुंह को इतना रगड़ा कि कई जगह चमड़ा तक छिल गया, किंतु वह कालीमा छुड़ाने के लिए मुझे इस समय बड़ी से बड़ी पीड़ा भी तुच्छ जान पड़ती थी। यद्यपि मैं नंगे सिर था, केवल कुर्ता और धोती पहने हुआ था, पर यह कोई अपमान की बात नहीं। गाउन, अचकन, पगड़ी डाक बंगले में ही रह गई, इसकी मुझे चिंता न थी। कालिख तो छूट गई, लेकिन कालीमा छूट जाती है, पर उसका दाग दिल से नहीं मिटता। इस घटना को आज बहुत दिन हो गए, पूरे पाँच साल हुए मैंने शराब का नाम नहीं लिया, पीने की कौन कहे। कदाचित मुझे सन्मार्ग पर लाने के लिए ईश्वर का यही विधान था। कोई युक्ति, कोई तर्क, कोई चुटकी मुझ पर इतना स्थायी प्रभाव न डाल सकती थी। सुफल को देखते हुए मैं तो यही कहूँगा कि जो कुछ हुआ बहुत अच्छा हुआ, वही होना चाहिए था। पर उस समय दिल पर जो गुजरी थी उसे याद करके आज भी नींद उचट जाती है। अब विपत्ति कथा को क्यों तूल दूं, आप स्वयं अनुमान कर सकते हैं। खबर तो फैल गई, किंतु मैंने झेपने और शर्माने के बदले बेहयाई से काम लेना अधिक अनुकूल समझा। अपनी बेवकूफ़ी पर हंसता था और बेधड़क अपनी दुर्दशा की कथा कहता था। हाँ, चालाकी यह की कि उसमें थोड़ा सा कुछ अपनी तरफ से बढ़ा दिया। अर्थात रात को जब मुझे नशा चढ़ा तो मैं बोतल और ग्लास लिए साहब के कमरे में घुस गया और उसे कुर्सी से पटक कर खूब मारा। इस छेपक से मेरी दलित अपमानित मर्दित आत्मा को थोड़ी सी तस्कीन होती थी, पर दिल पर जो गुजरी वह तो दिल ही जानता है। मुझे सबसे बड़ा भय यह हो रहा था कि कहीं यह बात मेरी पत्नी के कानों तक न पहुंचे, नहीं तो उन्हें बड़ा दुख होगा। मालूम नहीं उन्होंने सुना या नहीं, पर मुझसे इसकी चर्चा नहीं की। इस कहानी को अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द मिलूंगी ऐसी और भी कहानियों के साथ। दोस्तों, ऐसी और भी कहानियाँ सुनने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।